हेलो गाइस, स्वागत है एक और वीडियो में। मेरा नाम कुंदन है। आज हम इस वीडियो में जानेंगे कैसे SWING TRADING करते हैं, कैसे मैं SWING TRADING करता हूं, मैं आपको बताने वाला हूं। तो आज मैंने प्रैक्टिकली, आपको मैं प्रैक्टिकली करके बताता हूं। आज मैंने दो stocks लिए हैं, एशियन पेंट्स एंड आईआरसीटीसी। इन दोनों stocks को मैंने शेयर किया था अपने टेलीग्राम ग्रुप में कि मैंने एशियन पेंट्स बाय किया है और मैंने आईआरसीटीसी भी बाय किया है। सो टेलीग्राम का लिंक Description में होगा, वहां से आप ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए, इनके पीछे क्या लॉजिक है, क्यों मैंने इनको बाय किया है, कैसे मैं स्टॉक सेलेक्ट करता हूँ SWING TRADING के लिए, आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। सो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा एंड बेल आइकन भी दबा दीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। ओके, सो मैंने एशियन पेंट्स बाय किया है। आपको यहाँ पे चलिए मैं लॉजिक समझा देता हूँ, राइट। मैं क्या क्या देखता हूँ SWING TRADING किसी स्टॉक को बाय करने से पहले। सबसे पहले मैं देखता हूँ क्या वो स्टॉक 200 डे ईएमए एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज के ऊपर है कि नहीं। मैं कोई भी स्टॉक, अगर कोई स्टॉक 200 डे ईएमए के ऊपर नहीं होता है तो मैं उसको देखता भी नहीं हूं। तो ये मेरा पहला फिल्टर है, राइट। मूविंग एवरेज एक्सपोनेंशियल में जाएंगे और यहां पे मैं इसको कर देता हूं 200। कोई भी स्टॉक को पहले फिल्टर करने से पहले, यानी कि बस उसको देखने, एक सेकंड में देखने के लिए मुझे वो स्टॉक 200 डे ईएमए के ऊपर चाहिए होता है। तो एशियन पेंट्स 200 के ऊपर है, ये मेरे क्राइटेरिया में आता है। डेल्टा कॉर्प मेरे क्राइटेरिया में नहीं आएगा क्योंकि ये 200 डे ईएमए के नीचे है, तो मैं डेल्टा कॉर्प बाय नहीं करूंगा। कोई भी स्टॉक उठा लेते हैं, जैसे लेट से टाटा, राइट। सो टाटा एलेक्सी उठाएंगे हम, चाहे कोई भी। तो अगर कोई स्टॉक 200 के ऊपर है तो मैं उसको देखता हूं, फिल्टर करता हूं बाय करने के लिए। अगर कोई स्टॉक 200 ईएमए के नीचे है तो मैं उसको नहीं देखता हूं। तो ये मेरा पहला पहला फिल्टर है। तो आप वापस आते हैं अपने एशियन पेंट्स पे, right, Asian Paints. Okay, so ये तो अब मेरा पहला फिल्टर है, पहला क्राइटेरिया है। दूसरा क्राइटेरिया मेरा ये है कि उस स्टॉक का फंडामेंटल्स अच्छा होना चाहिए, वो स्टॉक फंडामेंटली प्रॉफिटेबल होनी चाहिए और स्ट्रांग होनी चाहिए ताकि एक अप मूव आए। मार्केट गिरता भी है, आज मार्केट डाउन था फिर भी एशियन पेंट्स अप था। ये कब होता है? जब stocks फंडामेंटली स्ट्रांग होते हैं। तो आपको थोड़ी बहुत फंडामेंटल्स की नॉलेज लेनी पड़ेगी, यानी कि आपको स्क्रीनर यूज करना आना चाहिए, कैसे देखते हैं कि एशियन पेंट्स एक प्रॉफिटेबल कंपनी है, राइट। सो यहाँ पे आपको जाना है और ये थोड़ा सा टफ होगा बिगिनर्स के लिए, लेकिन ये सब मैंने सीखा है और मैंने बहुत ही इंटरेस्ट के साथ ये सब सीखा है कि एशियन पेंट्स प्रॉफिटेबल है और हर साल इसका प्रॉफिट इंक्रीज होता रहता है, इसलिए एक अच्छा स्टॉक है, फंडामेंटली भी अच्छा स्टॉक है। ओके, सो ये मेरा दूसरा फिल्टर है, फंडामेंटल्स प्लस 200 ईएमए काफी है। तीसरा फिल्टर मैं यूज करता हूं एज अ ट्रेंडिंग, क्या वो स्टॉक ट्रेंड में है कि नहीं है। तो ये कैसे पता चलता है कि वो स्टॉक अप ट्रेंड में है कि नहीं है? सो मैं एक चार ईएमए यूज करता हूं, right. So this is EMA 20, 50, 100 and 200 एक ही इंडिकेटर में है।
अगर कोई स्टॉक चारों इंडिकेटर्स के ऊपर है तो वो स्टॉक अप ट्रेंड में है, अगर कोई स्टॉक चारों इंडिकेटर्स के नीचे है तो वो डाउन ट्रेंड में है। तो एशियन पेंट्स यहां पे अगर आप देखेंगे तो स्टॉक चारों इंडिकेटर्स के ऊपर था, इसलिए मैंने इसको आज परचेस किया। स्टॉप लॉस कहां का रखता हूं मैं? मोस्ट ऑफ द टाइम या तो एक प्राइस एक्शन लेवल होता है या तो 200 डे ईएमए होता है। अगर कोई स्टॉक 200 डे ईएमए के नीचे गया तो मैं वो स्टॉक एग्जिट कर दूंगा। 200 डे ईएमए ज्यादा दूर नहीं होना चाहिए वरना हमारा रिस्क रिवॉर्ड खराब हो जाएगा। तो यहां पे अगर आप देखेंगे तो अगर मैंने यहां पे परचेस किया है तो यहां पे बस तीन परसेंट का एसएल है। अगर तीन परसेंट का एसएल है तो कम से कम रिवॉर्ड पांच पांच छह परसेंट होना चाहिए। तो मैं देख रहा हूं कि मुझे मिल जाएगा पांच छह परसेंट आसानी से मिल जाएगा। तो ये मेरा क्राइटेरिया है स्टॉप लॉस को लेकर कि मैं स्टॉप लॉस कैसे डिसाइड करता हूं swing trading के लिए। मैं कभी भी stocks में ऑप्शन फ्यूचर नहीं करता हूं, stocks में मैं सिर्फ कैश करता हूं, यानी कि ये हर stocks पे एप्लीकेबल है। इनफैक्ट ये पूरी दुनिया में एप्लीकेबल है, हर सेगमेंट पे ये एप्लीकेबल है। ये स्ट्रैटेजी, ये स्ट्रैटेजी मैंने खुद से डेवलप की है, मतलब मेरी स्ट्रैटेजी है। मतलब आपने कहीं कोई यूट्यूब पे आप ये स्ट्रैटेजी यूज करते हुए नहीं देखोगे क्योंकि ये मेरी स्ट्रैटेजी है और बहुत ही आसान है। ये तो हो गया एशियन पेंट्स। मैंने एक और स्टॉक परचेस किया है जिसको बोलते हैं, अच्छा क्या मैंने यहाँ पे एक प्राइस एक्शन लेवल देखा है? यस, प्राइस एक्शन मतलब क्या होता है कि वही आ, जैसे डबल टॉप डबल ये सब फालतू वालतू, राइट। तो लाइक इस तरह से कुछ, मतलब ये सब price action, right. Okay, so दूसरा क्राइटेरिया मतलब दूसरा स्टॉक है हमारा आईआरसीटीसी, जिसको भी मैंने आपके साथ टेलीग्राम पे शेयर किया। तो दिस इज आईआरसीटीसी, इसको मैंने क्यों परचेस किया है? अगेन ये स्टॉक टू हंड्रेड डे ईएमए के ऊपर है। पहला क्राइटेरिया स्टॉक 200 डे ईएमए के ऊपर होना चाहिए ताकि एक ट्रेंड आ सके, राइट। तो क्या ये स्टॉक 200 डे ईएमए के ऊपर है? देख लेते हैं। तो जो ग्रीन वाला है ये 200 डे ईएमए के ऊपर है। देखिए यहाँ पे 200 डे ईएमए के ऊपर है। अच्छा, मैंने एक और चीज नहीं बताया, वॉल्यूम भी मैं देखता हूँ, राइट। वॉल्यूम भी मैं आ, ये आ, लाइक बहुत ही आसान है अगर आप थोड़ा सा एक्सपीरियंस हो जाएंगे, और अगर आप बिगनर हैं तो शायद मेरी स्ट्रेटेजी थोड़ा सी टफ लगे, राइट। बहुत आसान है ये सब। तो मैं वॉल्यूम भी देखता हूँ क्या एक अपमूव में वॉल्यूम आया है कि नहीं आया है, राइट। सो एशियन पेंट्स में वॉल्यूम आया है और इसमें भी वॉल्यूम आया है। ओके, तो लाइक अब मैं क्या देखूंगा, चारों इंडिकेटर्स के ऊपर होना चाहिए, right. So same strategy and यहाँ पे देखिए वॉल्यूम आया है और इसने चारों इंडिकेटर्स के ऊपर क्लोज किया है। अब जो हमारा एसएल है, यानी कि मोस्ट ऑफ द टाइम एक 200 ईएमए भी होता है, यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन भी है, अगर मैं इसको ज्यादा कहूँ 200 ईएमए कोई लेते हैं, राइट। तो ये कितने दूर है, ये कितना दूर है जी, ये दूर है 5% दूर है, 4% 5% दूर है। तो मैं ये स्टॉक ले सकता हूं, मैं 5% का एसएल ले सकता हूं। अगर मैं 5% का एसएल ले रहा हूं तो कम से कम 5 टू 10% टारगेट होना चाहिए जो मुझे हाई दिख रहा है। So this is my criteria for swing trading. I hope कि आपने कुछ सीखा होगा। और और भी बहुत सारे फंडामेंटल्स हैं, प्राइस एक्शन लेवल्स हैं, जैसे यहाँ पे एक प्राइस एक्शन लेवल भी है, बहुत कुछ है। बट ये जनरली आई होप कि आप समझ गए कि मैं कैसे स्टॉक को फिल्टर करता हूँ। ये बस आई थिंक आप 10 सेकेंड में फिल्टर कर लेंगे, राइट। और मैंने ऐसे लिस्ट बनाया हुआ है।
निफ्टी 500 निफ्टी, तो आप जा सकते हैं एक बार, राइट। और भी stocks मेरे रडार पे है, मैं आपको टेलीग्राम पे नोटिफाई करूंगा जब भी मैं परचेस करता हूं। कोई टिप्स नहीं देता मैं, मैं जो स्टॉक परचेस करता हूं वही मैं शेयर करता हूं। और एसएल भी बताता हूं कि एसएल है, मैं टारगेट्स देखो, मैंने टारगेट्स नहीं बताया। सबसे पहले आई थिंक एसएल जरूरी होता है SWING TRADING में। अगर आप कोई भी trading कर रहे हैं तो आपको पता होना चाहिए कि लिमिट कहाँ है जहां पे आप एग्जिट करेंगे। लोगों को यही नहीं पता होता कि एग्जिट कहाँ पे है, राइट। कि अगर वो स्टॉक नीचे गया तो लोग होल्ड कर लेते हैं, वो लेते हैं trading की नज़र से, लेकिन लोगों को, लोग वो स्टॉक होल्ड कर लेते हैं कि अब हम, अब ये बहुत अच्छा स्टॉक है, वो हम उसको होल्ड करेंगे। तो भले ही आईआरसीटीसी बहुत ही प्रॉफिटेबल कंपनी है, लेकिन मैं अगर ये 200 ईएमए के जाता हूँ तो मेरा टाइम बहुत इंपॉर्टेंट है पैसा से, तो मैं मोमेंटम नहीं आएगा तो मैं इसको एग्जिट कर दूंगा। तो ये भी एक अच्छी प्रॉफिटेबल कंपनी है, गवर्नमेंट की है, राइट। सो ये भी है क्राइटेरिया। तो ये दोस्तों आज का वीडियो कैसा लगा आपको वीडियो कमेंट कर दीजिएगा। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप कमेंट कर सकते हैं। मेरी स्ट्रैटेजी है ये, आपको कहीं पे नहीं मिलेगी, कोई वीडियो में नहीं मिलेगी, क्योंकि ये मैंने ही इन्वेंट किया, right. तो thank you for watching and see you in the next video.